नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Mobile के जो एप्लीकेशन है उनको अगर आप Pendrive में डालना चाहते हो तो कैसे डाल सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे एक एप्लीकेशन की ज़रूरत लगेगी और इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वहाँ से आप जो इसको डाउनलोड करके ओपन कर लीजिएगा। जैसे आप ओपन करोगे ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। इसमें आपके फ़ोन के जितने ऐप्स हैं वो सभी यहाँ पे आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखना है कि APK सिलेक्ट रहे, ये लिंक पे ना रहे, ठीक है। इस तरीके से एपी की APK जो है उसकी तरफ रहे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अब आपको जो भी एप्लीकेशन अपने Pendrive में डालना है उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो शेयर बटन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो उसके बाद एक्सपोर्ट टू SD कार्ड आपको इस पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों ये जो APK है, आपका जो एप्लीकेशन है उसका ये APK फॉर्मेट में आ चुका है, APK फॉर्मेट में। अब ये जो APK आया है ये आपके Pendrive में चला जाएगा। तो अभी चलिए हम यहाँ पे आ जाते हैं फाइल मैनेजर में अपने। यहाँ पे मैं गूगल फाइल्स का यूज़ कर रहा हूँ, आप भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसमें आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे कैसे हमें करना है। बाकी अगर आपके फ़ोन का जो फाइल मैनेजर है अगर आप उससे यही प्रोसेस कर पाते हो तो आप उससे भी कर सकते हो, ज़रूरी नहीं कि आपको गूगल फाइल्स को ही डाउनलोड करना है। उसके बाद दोस्तों इस तरीके से आपको एक OTG कनेक्टर लेना है और फिर यहाँ पर आपका जो ये Pendrive रहेगा इसको आपको जो कि इस तरीके से कनेक्ट करना है। इन दोनों को आपको अपने Mobile से इस तरीके से कनेक्ट करके अपने फ़ोन में जो कि OTG की जो सेटिंग है इसको आपको ऑन कर देना है। मेरे पास ये जो फ़ोन है इसमें OTG का कोई ऑप्शन नहीं है, कोई सेटिंग नहीं है, मेरे डायरेक्ट यहाँ पे कनेक्ट हो जाता है। अगर आपका डायरेक्ट कनेक्ट ना हो तो आप जो OTG का जो सेटिंग है उसको ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है कि आपको अपना गूगल फाइल्स जो है इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद इंटरनल स्टोरेज में आना है और यहाँ पे आओगे तो आपको इस एप्लीकेशन के नाम से फोल्डर दिखता है। इसमें अगर आपको ऐप्स मिल जाते तो ठीक है, नहीं मिलते तो आपको लास्ट में आना है। यहाँ पे आपको वो एप्लीकेशन देखने के लिए मिल जाएगा जिसको आपने वहाँ पे सिलेक्ट किया था। अब दोस्तों यहाँ पे इस पर आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है कुछ इस तरीके से। अब आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है और कॉपी टू पे क्लिक करना है। अगर कॉपी टू पे क्लिक करोगे तो आपके ये दोनों जगह पे रहेगा, फ़ोन में भी रहेगा और प्लस आपके Pendrive में भी रहेगा। अगर आप यहाँ पे मूव टू करते हो तो आपके फ़ोन से ये डिलीट हो जाएगा। APK फाइल सिर्फ एप्लीकेशन नहीं डिलीट होगा, सिर्फ एक ही जो APK फाइल है यही डिलीट होगा और ये आपके जो है कि Pendrive में जाके सेव हो जाएगा। तो चलिए हम मूव कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लोकेशन सेलेक्ट करना है कि आप इसको कहाँ पे लेके जाना चाहते हो, तो हम यहाँ पे Pendrive में लेके जाना चाहते हैं। उसके बाद दोस्तों मूव here पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम मूव here पे क्लिक करेंगे तो ये जो APK फाइल है ये हमारे Pendrive में जा कर के सेव हो जाएगा। तो अभी जैसे कि आप देख सकते हो चला गया है वो APK। अब हम यहाँ पे आ जाते हैं Pendrive में और यहाँ पर हम लास्ट में आएंगे और यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है वही APK फाइल यहाँ पे आ चुका है। अब दोस्तों इस Pendrive को हम दूसरे फ़ोन में लगाने के बाद वहाँ पर इस एप्लीकेशन को इजी तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आप लोगों को इस वीडियो से हेल्प मिली होगी। अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिली है तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।